नमस्कार, मैं हूं मीनाक्षी गुप्ता और आप देख रहे हैं SPN9NEWS। इधर मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान और बीजेपी नेता jyotiradityaScindia ने एक साथ भोपाल का दौरा किया। उधर सिंधिया समर्थक नेताओं को एक बार फिर मंत्री बनने की आस बंध गई, जिसको लेकर सिंधिया के खासम खास गोविंद सिंह राजपूत का बयान भी सामने आ गया है। दरअसल सिंधिया खेमे के नेता गोविंद सिंह राजपूत ने सिंधिया समर्थक नेताओं के मंत्री बनने के सिलसिले में एक बड़ा बयान दिया है। गोविंद सिंह राजपूत ने कहा, उन्हें मंत्री बनने की जल्दबाजी नहीं है, लेकिन इतना जरूर है कि इंतजार का फल मीठा होता है। मंत्री बनने का फैसला मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान करेंगे। गोविंद सिंह राजपूत के इस बयान के मायने इसलिए भी निकाले जा रहे हैं क्योंकि शिवराज कैबिनेट में मंत्री रहे गोविंद राजपूत और तुलसी सिलावट को उपचुनाव जीते हुए एक महीने से ज्यादा का वक्त हो गया है, लेकिन उन्हें अभी तक दोबारा मंत्री नहीं बनाया गया है। इन दोनों नेताओं को समय अवधि में उपचुनाव न होने की वजह से अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा था। माना जा रहा है कि लंबे इंतजार का फल इन दोनों को जल्द ही मीठा मिल सकता है। एक महीने के अंदर तीसरी बार भोपाल पहुंचे बीजेपी सांसद jyotiradityaScindia की शुक्रवार को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के साथ एक बार फिर मुलाकात हुई। दोनों नेताओं ने अकेले सीएम हाउस में बैठक की। ये माना जा रहा है कि दोनों के बीच संभावित मंत्रिमंडल विस्तार और निगम मंडलों में होने वाली नियुक्ति को लेकर चर्चा हुई है। हालांकि भोपाल एयरपोर्ट पर जब मीडिया ने jyotiradityaScindia से मंत्रिमंडल को लेकर सवाल किया तो उन्होंने अपना पुराना बयान दोहराया। उन्होंने कहा था कि मंत्रिमंडल का विस्तार मुख्यमंत्री का विशेषाधिकार होता है। शिवराज मंत्रिमंडल को लेकर अटकलों के दौर लगातार जारी है। 10 नवंबर को उपचुनाव के नतीजे आने के बाद अब तक विस्तार नहीं किया गया है। ऐसे में ये कयास लगाए जा रहे हैं कि आखिरकार मंत्रिमंडल विस्तार में देरी किस बात को लेकर हो रही है। उपचुनाव में शिवराज मंत्रिमंडल में शामिल रहे 3 मंत्री चुनाव हार गए थे, जबकि गोविंद सिंह राजपूत और तुलसी सिलावट को चुनाव से पहले इस्तीफा देना पड़ा था। लेकिन ये दोनों नेता चुनाव जीत गए थे और उन्हें अब अपनी शपथ का दोबारा इंतजार है। देश और दुनिया से जुड़ी ताजा तमाम अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहिए SPN9NEWS के साथ। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर करें और हमारे चैनल SPN9NEWS को भी जरूर सब्सक्राइब करें।